आज ग्लास बन को जो एक्टिविटी दी गई थी उसका नाम था न्यूस पेपर ट्रेसिंग तो इसमें बच्चों को घर से ही न्यूस पेपर लाने के लिए बोल दिया गया था कुछ बच्चे लेकर आये थे जो नहीं लाये थे उनके साथ बाकि सबने शेयर किया था और उसके बाद सभी बच्चे जुट गए ट्रेसिंग में किसी को ट्रेस करने के लिए काटून्स मिले, किसी को हुमेंस, तो किसी को मिली कार्स जैसा कि आप देख रहे हो, सभी बच्चे लगे हुए हैं और ये बहुत ही अच्छी एक्टिविटी थी क्योंकि सब बच्चों का फोकस था बेसिकली ड्यूस्पेपर ट्रेसिंग को हमने चूज किया बच्चों की मोटर स्किल्स को डिवैलप करने में जैसा कि आप देख पा रहे हो, बच्चे आउटलाइन ड्रो कर रहे हैं जो भी पिक्चर उन्होंने देखी और ये एक्टिविटी बच्चों की मोटर स्किल्स यानि की फिंगर्स की जो मसल्स हैं उनको स्ट्रेंथन करती है, उनको अच्छा मुव्मेंट देती है और साथ ही बच्चों का फोकस भी भड़ता है ये बहुत इंट्रेस्टिंग भी है क्योंकि हर बार बच्चे को नई पिक्चर मिलेंगी ट्रेस करने के लिए तो घर पे भी कुछ ऐसे ही न्यूस पेपर्स, मैगजीन या और अन्य पिक्चर दी जा सकती हैं जिनको ट्रेस करके बच्चा काम में लगा रहे सबसे अच्छी चीज जो इस एक्टिविटी की है वो है आई-हेंड कॉडिनेशन बढ़ता है इसमें बच्चे देखकर एक-एक चीज बच्चे देखकर उसकी उपर से ट्रेस करते हैं तो उनकी जो mind की capabilities हैं, उनके hand के साथ coordination है, वो सब बढ़ता है तो class 1 के सभी बच्चों को ये activity करने में बहुत मज़ा आया, सबने बहुत enjoy किया क्योंकि हर बच्चा कुछ अलग कर रहा था और अपने आप में लगा हुआ था क्योंकि हुआ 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 है क्योंकि हुआ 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 है क्योंकि हुआ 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 झाल झाल